तो आप लोग कैसे मुझे उम्एद है कि अप लोग अच्छे लिए और दिया जो कि काफी अच्छा और मुझे उम्एद है है मेरे चैन्ieur को सब्सक्राइब करें और घंटाikle जाके खुंद लेकर दवाइज में लेंगे दवाई है तो इस हम लोगों को पधा है यह समें पीछले वीडियो पर बताया कि किसी भी को्प्शन को बनाने से ओके तो पोंब के दो सब्सक्राइब करें कि सब्सक्रां कि यह एक पेर् lesson class अब टूट जाता है अब टूटा होवा हिस्सा इधा की वाण भी चले यह पेड़ ऐसा था अब आध्याने पी टूट जाता अब के बाद Ёग के साथ क्या करने लगता है एक एंगल बना लें मतलब पीड़ का पांद बिंदू पेड़ का पांद बिंदू हमारा यह पोइंट वो गया और पेर्ड का सिखर यह हो गया ठीक है तो पेर्ड का सिखर और पार मिंदू की दूई कितनी है आठ मिटर है ठीक है ये तो वोस्च में एकपर फिर से मैं को फिर से तूमिया ईखिए अच्छी तरीकल से माँ मeing घंथ है को अने से एक पेर तूट जाता है सपोज करें कि वेया ये पेर मेरा ये है चाहिए थोड़ी थीर तो हमारा यह तो दो चलते है यहां पर का सिखा जमीन को चुले लगता है तो जमीन के साथ कितना दिरी का एंगल मनाता है 30 डिगरी का एंगल जो पेर का पाग बिंदू यह होगा हमारा और जहां पेर का पाद यूश सिखर जमीन को छूटा 8 मीटर दूरी पर है कितना पेर का चिकर यह क्योंकि यह तो टूट चुका है, इमेजनेरी है, मतलब इसको हम लोग वो टूट चुग गया, आप तो वहां पे कुछ हुआ है, इसलिए हम इसको डोटेट लाइन से दिखाते हैं, ठीक है, यह हमारा फिगर रो हो गया, अब हम लोग पेड की कूल चाय को माल लेते हैं, एज, आप को ठीक है, आप यह हमार एक तरह का समकुंठ प्रभूज बन गया, कोषी समकुंठ प्रभूज कर नाम देंसे ए, बी, सी यह हमारा थिगगर तयार है, अब हम लोग फिगर वं शंयार हो चुका है, इसके बाद हम लोग बनाना इस्टार्ट करते आगे, ठीक है दुपगा अब तो किसी भी पोसन का बनाने से पहले figure ब्रो करना एकदम ज़रूरी है तो अब हुनों चलते हैं दिया गया पॉइंट अब ये जो दिया गया पेड़ का तूटा हुआ भाग को किता मालें वाई मीटर पेड़ का बचा हुआ भाग वह हमाले के एक्स मीटर और हमारा एंगल कितना डिगरी है तीस डिगरी पेड़ की पाद बिंदू से सिखर की दूरी आठ मीटर है इस तरह से हमने सारे गिवें पॉइंट को लिख दिया जिसमें से हमारा पेड़ का पूलुचा है एक्स मीटर है पेड़ का तूटा हुआ भाग वाई मीटर है पेड़ का बचा हुआ अब हाग एक्स मेटर रहा और इंगल हमारा थार्टी डिग्री है अब पेड़ का पांत गिंदू से सिखर की दूरी आठ मिटर है इस तरीका से हमने सब कुछ गिवेल पॉइंट लिख दिया अब हमारे पास इस ट्रेस नहीं है बोर्ट में तो इस वज़े से हम लोगों को अगे के बढ़ना पड़ेगा तो अब हमारे पास प्रोब्लम यह है कि हम लोग कौन सा बेलो निकाले है आपका एक्स का विलो निकाले है या वाई का वेलो तो यह आपर डिपेंड करता है कि आपको पहले निकालते हैं जैसे कि मैंने सबसे पहला बिड़ पे बताया था कि जब हम लोगों को अगर पी का वेलो गिवेंड है इसमें बी का वेलो गिवेंड है और हमें पी का वेलो निकाला है तो हम लोग उसके लिए क्या अप्लाय करते हैं तो उसकी साब से हम क्या करते हैं सबसे पहले एक का वेलो निकाल रहे है जिसमें मेरा बी का वेलो दिया हु अगल A, B, C, C ठीक है तो मैंने जैसा बता है कि 10 तक फॉर्मुला अप्लाई करेंगे तो 10 थीटा is equal to P by B ठीक है अब 10 हमारा थीटा कितना डिग्री का एंगल है 30 डिग्री का एंगल है तो मैंने 30 डिग्री लिप दिया अब आगे देखें पी हमारा कितना है पी हमारा कुछ नहीं दिया मतलब एक समान के चले और B हमारा कितना है आठ है अब 10 यह 10 30 डिग्री है अब 10 30 डिग्री का वेल्व हम लोग कहां से मतलब लिख सकते हैं यह हम लोगों को जाने के लिए फेज नुबर 204 में इसका पूरा चार दिया हुए जिस इसमें से हम लोग इस पेलू को निकाल सकते हैं तो वहां से मैंने 10 30 डिग्री का वेलू कितना होता है 1 रूट 3 होता है 1 रूट 3 आप इधर जैसा का वैसा होता हम देंगे ठीक है अब हमारे पास इस पर क्या करेंगे बहुत साइड आपके नंबर है फ्रेक्शन में है तो अ आठ गुना एक बराबर एक गुना रूट 3 ठीक है अब यह नंबर नंबर से नंबर मंट गुना हो जाए तो आठ यता आठ आठ और यह एक अलफ़ाबेट नंबर है तो पुरा तो कभी नहीं होगा तो हम लोग जैसा का वैसा उतार देंगे अब इसको क्या करेंगे नेक्स आठ अब हमारा एक का भेलू 8 रूट 3 आ गया यह मालेंगे समिक्राण 1 ठीक है अब हम लोग एक का भेलू निकाल चुकें अब जैसा कि देख है कि आपके पास बी का भेलू अब आपको और आपको यह निकालना मतलब बी दिया हुआ है एक निकालना तो जाहिए बात है फिर से द्रैंगल से इत आ कि ट्रेंडल एब in इस बार करें गे कोष्ट है क्या वें गहलगा उसे कविक ऑट तो कॉस्ट थिता क्या उता है बीवाह सुऩर ह् ठीकैं को स्दोस्ट हमारा एंस वह सकष्ट द्युक्म नब कितना उब ऑफटो क्यो वाइंип ठीक है अब हमको जैसा कि मालूम में कोस्ट खटे डिगरे के बेलू कितना उटा है अंडरूट 3y2 क्या होता है अंडरूट 3y2 और इधर जैसा का वाईसा अब देख रहें कि जैसा कि हम लोग पास बोर्ट के जगह नहीं है तो इसके लिए आप हम लोग क्या करना पड़ेगा जो उपर जो भी चीज़ लिखा उसको मिटाना पड़ेगा और फिर आप इससे क्रोस मंटिप्लिक्सिंग करेंगे जैसा कि आप जानते है कि कैशे ही गुना करना पड़ेगा मुस्तक्त यह वाई इसके साथ और यह इसके साथ मंटिप्लाय होगा तो रूट 3y बराबर क्या हो जाएगा दो बुना आट अब हमारी किया है यह नोबर है अर्य हमारा अल्फाबेट एक हमारा तो इसको जैसा कर रहा देंगे अवदे यह महारा बादंगे सब्करन दो सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब को जोड़ना पड़ेगा ठीक है तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब एक तथा दो को जोड़ने पर तो एक्स पलस वाई बराबर एक्स का विलू हमारा कितना है एट बटा रूट थिरी पलस वाई का विलू 16 बटा रूट थिरी अब हमारा एक्स प्लस वाई उन्हों क्या लिख सकते हैं एक्स लिख सकते हैं क्योंकि यह एक्स आपका बचा हुआ भाग है पेड़ का और वाई हमारा तुटा हुआ हुआ इस तरह सब्सक्राइब सब्सक्राइब क्या करते हैं आपका राइट साइड में क्या करते हैं कि कुछ देख रहें कि दोनों नंबर क्या भीन में हैं और जब नीचे वाली संख्या बरावर सेम होती है तो हम लोगों के लेने की जोड़त नहीं पड़ती तो अब बस एक सीधा से लाइन की जाएंगे और यह हमारा जैसा वेलू रूट 3 तो रूट 3 उपर में जो हमारा वेलू है उसको उतार देंगे ठीक है अब देख रहें कि 8 पला 16 कितना जाता 24 बट्टा रूट 3 ठीक है यह हमारा अंसर यहां आगे है बट यहां पर अंसर आम लोगो यूप सबनें डैकां से तो हो आथ करने पर मतलब क्या करना प्रेंगा एक चोहों की मैटार möchten को वहां कपर करना अब एचान का होता हुआ मैं यंदक नीचे वालि जो शंखया होती हूं उपर म्लोगिória कर नक्मीजक्र हों कि निचे जो संख्या हो उपर मैंटिप्लाइए करते हैं एक बार नीचे मलतिप्लाइए करते हैं तोLuc करते हैं रोट 3 उपर मेंगा मैं मैं पूलाइए मैं est कर नहीं सब्सक्ता है तो हम मचाँ पर और गुना रूट 3 है मतलब जब रूट 3 वाले नंबर को जब हम लोगों मंटिपाय करते हैं उसके अंदर में सेम नंबर होता है तो वो हमारा एक नंबर बागा राजा इस तरीकर से हमारा यहां 3 आ गया ठीक है मैं यह आप में दिखा देता हूं कि जब सेम नंबर वाले रूट क हो गया इसे पेल की कूल उच्छाए आठ रूट 3 मीटर यह हमारा अंसर आ गया इस तरह से हमने इस कोशन को कम्प्लेट लिए बना दिया और मुझे हम भी दे कि आप लोगों को यह वीडियो यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइ करें ठीक है तो आपको लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में जाके वहां पे कमेंट करें और मुझे बताएं ठीक है ओके